नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका तो वेसे तो हम सभी को पता है कि शुषांत का जो मामला है वो कई सारे मोड ले रहा है और अब इसी कड़ी में शुषांत के मामले में एक और नया मोड आया है और इसके दोरान जो भीहार पुलिसे उन्होंने आरोप लगाया है पुलिस ने आरोप लगाया है बियार पुलिस के डीजीपी ने कहा है कि मुंबई पुलिस ने सयोग नहीं किया उन्होंने न तो पोस्ट मार्टम की रिपोर्ट बताई है नहीं CCTV फुटेज और बुनियाती सुचनाय साजा किये और ये सुचनाय अगर साजा की जाती तो सु सुचान सिंग राजपुत सुसाइट केस को लेकर बियार और मुंबई पुलिस के बीच खीचतान थम नहीं रहे है डीजीपी गुपतेश्वर पांडे ने कहा है कि मुंबई पुलिस इस मामले में सयोग नहीं कर रहे है उन्हें न न तो पोस्ट मार्टम रिपोर्ट हमें स सक्षम में परिवार के लोग चाते हैं तो सीबिय जाच के लिए आवेदन दे इस मामले में जिने आरूपी बनाया गया है वे भागते फिर रहे बियार पुलिस इतनी आसानी से केस को नहीं जाने देगी सच्चाई सामने लाकर रहेंगे नितिश ने भी कहा है कि पिता करेंगे तो सीबिय जाच की सिपारी संबह है इपाई यार दर्ज होने के बाद बिहार पुलिस मुंबई जाकर जाच कर रहे हैं मुंबई पुलिस को इसमें सयोग भी करना चाहिए हाला कि उन्होंने कहा है कि इस जाच में दो राज्यों के भी जगड़े जैसी कोई बात न में इसके रिगाल्डिंग केस भी और इसके बारे में अगर बात करें तो 14 जुन को एक्टर शुषांद राजपूत ने मुंबई इस्तित अपने फ्लेट में फासी लगा कर खुदखुशी कर ली थी शुषांद के परिवार वालों ने 28 जुलोई को पटना के राजीव नहीं कर रहे है और अगर कोपरेट नहीं कर रहे है तो इसके पिछे जरूर हो सकता है कि किसी बड़े आदमी का हाथ हो बियार पुलिस को न तो गाड़ी उपलब्द कर आए गई और नहीं अब तक हुई जांच के कोई दस्तावेश दे गए शुषांद की मोद के बाद से लगातार CBA जांच की मांग हो रही है और यहां तकी अमिच्छान ने इसके लिए जो निवेदान है वो आगे प्रोसीड कर जाते है लेकिन उसके बाद महाराष्टर की जो सरकार है उसने इस मामले में काफी धिल दी गई इसे के साथ इस मामले में और भी कई सारे प्रशन जो है उत्पन हो रहे है वहीं कुछ और सुजाओ भी निकल कर आ रहे है जैसे निश्टी स्कुमार ने काया कि अगर शुषान के पिता जी चाहेंगे तो वो CBA जाच के लिए जो है आवेदन कर सकते है और उनके आवेदन को मानियता जरूर दी जाएगे उसी के साथ शुष सुषान्त केस में मनी लोंडरिंग की भी बात सामने आ रहे है और इसके रिगार्डिंग इस मामले में रिया चकरवर्ती शक के दाएरे में है इस तरीके से सुषान्त का मामला काफी ज्यादा कॉंप्लिकेटेड होता जा रहा है आशा करते हैं कि सुषान्त को इस मामले में जस्टिस जरूर मिले आपकी इस पर क्या रहा है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगर इसे के साथ आपसे भी दालेते हैं जय हिन जय भारत